बकरियों को छोड़ दिया हमने घास खाने के लिए, तब तक ये घास खा के आती हैं, कर लेते हैं हम घर के और काम। हेलो जी, नमस्ते, good morning, welcome back another vlog. Hope कि आप सभी ठीक होंगे, हम भी ठीक हैं। और ईशांत के लिए भाई गर्मियां शुरू हो चुकी हैं, ईशांत की मम्मी के लिए भी <laughs> पर ईशांत की मम्मी अभी हल्की फुल्की सी स्वेटर डाल लेती है। तो जी मैं किचन में आ गई हूँ और किचन में आज क्या बनाऊंगी, किचन में आज आलू के परांठे बनाने के लिए जा रहे हैं, आलू के परांठे बनने जा रहे हैं। तो आज आलू के परांठे बनेंगे गर्मा गर्म सबेर के खाने में, सुबह के खाने में। और दोपहर को कुछ और बनाएंगे, क्या बनाएंगे, राजमा बनाएंगे। तो भाई सारी तैयारी पहले से ही कर ली थी। हाँ, आलू उबाल दिए थे, उनका पेस्ट भी बना लिया था। तो बस अब पराठे पराठे बनाने की देरी थी। बस देरी भी क्या थी, देरी यही थी कि कब ईशांत और तैयार हों और कब मैं फटाफट से खाना बनाऊं। और आजकल मौसम मौसम काफ़ी अच्छा हो गया। आज तो खैर थोड़े थोड़े बादल से थे, फिर भी मौसम में गर्माहट थी। और कल तो धूप है मेरे ख्याल से, फुल वेदर चेक किया था, तो अब मौसम ठीक है। तो हमारा सिलसिला अब, हम औरतों का क्या सिलसिला चलेगा, अब यही चलेगा भाई, जोन से ये जो भी घर में कपड़े भरे पड़े हैं ना सर्दियों को, उनको इकट्ठा करना और साफ सुथरा करके रख देना है ना अगले साल के लिए फिर पहनेंगे। तो भाई किचन वगैरह का सारा काम करने के बाद, मतलब सारा क्या काम, खाना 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 खाने का काम यानी कि बनाने का वो काम खत्म करके ईशांत और चले गए स्कूल। तो उसके बाद मैं साथ के साथ लग गई थी भाई, अभी बल्कि मैंने किचन साफ नहीं की है, तो मैं साथ के साथ लग गई थी ये कवर सेट करने के लिए। तो इसमें ना मेरा काफ़ी टाइम गया और ये ना रात इतने बहुत परेशान किए, कंबल कभी इधर कभी उधर। तो फिर हमने ना हार के इसको एक साइड ही रख दिया था और देख मतलब सोच लिया था कि सुबह सबसे पहले इसका ही काम करना है कि इसको किस तरह सेट करना है। तो पहले तो मैंने ये जो कवर था नीचे बिछाया था, तो फिर कंबल ऊपर बिछाया, तो मतलब कंबल छोटा था या बड़ा था, कंबल <laughs> कंबल बड़ा था और कवर ये छोटा बैठा, भाई छोटा बैठ रहा था कंबल के हिसाब से। तो फिर मैंने कंबल नीचे बिछाया और फिर उसके ऊपर कवर लगाया। तो मतलब था थे तो ये दोनों बराबर, मतलब वही है ना, इसकी लंबाई चौड़ाई का ना दोनों की हिसाब किताब बैलेंस नहीं बना हुआ था। तो फिर सबसे पहले इन दोनों का मतलब जो लंबाई चौड़ाई थी वो एक सरा करके फिर मतलब जिस तरह से ये सेट आया तो उस तरह से मैंने इसमें कवर <laughs> लगाया ये। और।
अकेली थी ना तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लगा है और थोड़ा मुश्किल भी था। तो कोई नहीं, पर वही बात है, हम लेडीज़ कुछ ना कुछ करके जुगाड़ कर ही लेते हैं और अपने काम को आसान बना ही लेते हैं भाई, है ना? तो भाई इस तरह से इस कवर के जो कोने थे ना वो मैंने पकड़ लिए और इसको उल्टी साइड में घुमा लूँगी ताकि जब इसमें ये कंबल डाले तो ये एकदम मतलब सीधा ही रहे, है ना? तो कवर ये सीधा ही रहेगा। और कवर अब जैसे ये देखिए भाई, ये कोना पकड़ लिया मैंने और इसी तरह दूसरा कोना पकड़ लेंगे और इसके अंदर इस कंबल को कर देंगे तो ये बिल्कुल सीधा ही रहेगा। और इसको भाई साथ के साथ और क्या करना है, इसमें अभी ना साथ के साथ सुई धागा लेके आऊँगी और जैसे मतलब रजाई में नगंदे वगैरह डालते हैं ना, उस हिसाब से इसका जो मुंह की साइड है ना, मतलब जिस साइड से सिर की तरफ आएगा उस साइड ना पूरी लाइन पे मैं टांके लगा दूंगी, ताकि भाई रात को वो ना हो जो रात हुआ था। <laughs> तो भाई बड़ी मुश्किल हुई और फिर तो यही था कि हमने इसको एक साइड में ही रख दिया था और फिर अपना पुराना ही कंबल लिया था, यानी कि रजाई ली थी जिनको हम रखने की तैयारी में लग गए हैं, उठा के रखेंगे, वो थोड़ी भारी सी है। तो ये था भाई, ये देखिए इस तरह से ये हो गया भाई कंबल इसमें सेट। ना ना करते भी भाई काफ़ी टाइम लग गया मेरा इसमें। तो ये हो गया, अब इसको झाड़ लेंगे। फिलहाल तो मैंने इसको यहीं रख दिया, जब बाहर जाऊंगी ना इसको लेके, यानी कि बाहर ग्रिल पे इसको गिरा के और फिर सेट कर लूंगी। अब थोड़ा सा जो कमी समी रहेगी रह जाएगी, पहले इसको सिल लेते हैं। तो फिर भाई काफ़ी ढूंढने के बाद, मुशक्क़त के बाद ना, एक तो मुझे वो नगंदे डालने वाला धागा नहीं मिला, यानी कि वो था ही नहीं घर पे। तो मैं सोच रही थी अब जो रील वाले धागे हैं ना सूट जिनसे सिलाई करते हैं, तो वो तो चलेंगे नहीं, क्योंकि पहले भी मैंने करके देखा भाई वो नहीं चलते। तो फिर क्या था, मेरी एक स्वेटर है तो उसकी ना ऊन का ना एक फ्लावर सा था, तो वो मैंने <laughs> मतलब खोल के और फिर उससे मैं ये सिलाई वाला काम करने लगी। और सिलाई बस ना इसी तरह करी जैसे रजाई में आपने देखा होगा ना नगंदे डालते हैं, तो और ये पूरी लाइन मतलब जिस साइड से ये सिर की तरफ होगा ना वो वाली वाली पूरी लाइन हम इस तरह से सिल देंगे। तो जी इसको सिलने के बाद Kitchen तो बाद में ही साफ करूँगी, उसके बाद चलेंगे नहाने, क्योंकि ना मुझे बाल भी धोने हैं और फिर बाल धोने सुखाने सुखाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए सबसे पहले बाल ही धो लूँगी, काम बाद में कर लेंगे, क्योंकि फिर बाल सूखने में टाइम लगता है, काम करते करते फिर बाल भी सूख जाएंगे, है ना। तो नहा के और बाल धो के आ गई थी और फिर मैं साथ के साथ मतलब किचन में, क्योंकि ईशांत और के भी आने का टाइम है, तो मैंने सोचा पहले यही सब्जी वगैरह बना देते हैं। तो राजमा, तो आज बना रही हूँ राजमा और चावल। तो ईशांत को वैसे पसंद नहीं है, तो कोई नहीं, कभी कभी खा लेना चाहिए, है ना, खा लेगा कभी कभी तो चलते हैं। और बस ज़्यादातर आपको यही दिखता होगा हमारे किचन में कि हम राजमा वगैरह ऐसी सी ये मतलब इनकी सब्जी नहीं बनती, तो इसी कारण नहीं बनती ना, तो मतलब ईशांत खाता है ना ईशांत के पापा, तो फिर अकेले भी क्या खाएं। और जो वाइट चने होते हैं वो ईशांत के पापा नहीं खाते, तो इसलिए ना ये इस तरह की दाल सब्जी, दाल कम बनती है सब्जी। तो तड़का लगा दिया, लहसुन प्याज अदरक को चॉप कर लिया था और उसका जीरे के साथ तड़का लगा दिया। यही है भाई नॉर्मल। तो इस तरह मतलब कोई भी दाल सब्जी या नॉर्मल तड़का लगा के, क्योंकि भाई डेली के लिए तो ऐसे ही बनता है, अगर ग्रेवी वगैरह वाली सब्जी नहीं चलती तो। और चावल के साथ फिर तरी वाली ही सब्जी चाहिए, है ना। तो कई बार ईशांत बोलता है तब मैं ग्रेवी वाली सब्जी बनाती हूँ, नहीं तो इसी तरह से नॉर्मल जो सब्जी बनती है उसी तरह से ही सब्जी बनाती हूँ। और चावल के लिए भी कुकर रख लिया और चावल तड़के वाले बनाऊंगी। चावल भिगो के मैंने रख दिए थे अभी कुछ टाइम पहले, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, तो चलो यह थोड़ा सा असर हो जाएगा, क्योंकि फिर चावल भिगो के रख देना फिर काफ़ी अच्छे बनते हैं। तो और मक्खन के साथ ही इसमें तेज पत्ता, काली मिर्च और जीरा थोड़ा सा, तो इसका तड़का लगा दिया। तो इसमें भी भाई, इसमें भी क्या है, चावल में काली मिर्च डाल दी तो ईशांत फिर नखरे दिखाएगा, पर वही है ये मतलब इस तरह के जो हमारे मसाले होते हैं जैसे लौंग और काली मिर्च वैसे तो खाई नहीं जाती, तो इस तरह भाई किसी ना किसी तरह थोड़ा बहुत यूज़ कर लेना चाहिए, है ना। तो ये डाल दिए भाई चावल। तो इसके बाद अब जो भी फालतू का यहाँ सामान है किचन में और किचन साफ करने का जो है तो किचन साफ कर देंगे अब, क्योंकि वही मैंने बताया ना, तो मैं वैसे ही उनको भेज के रजाई में काफ़ी टाइम मैंने <laughs> अपना कंबल में सिलने में, ठीक करने में लगा दिया था। तो अब भाई ये मैं अपना जो किचन की सेल्फ वगैरह है ये साफ़ कर लेंगे और इसके बाद फिर बाद में जो बर्तन है तो वो कर लेंगे। तो यही था और क्योंकि टाइम आज काफ़ी हो गया तो इसलिए छोटे छोटे से हमारे कुकर <laughs> तो यही है, बड़े कुकर में ना फिर जो मतलब दाल सब्ज़ी बनाते हैं उसके लिए बड़ा रहता है, ये सही रहते हैं क्योंकि छोटी फैमिली के लिए इतना ही तीन लीटर के आई है, तीन तीन लीटर के, है ना? तो जी ये बन जाएँगे अब हमारे मतलब सब्ज़ी और चावल। तो इसके बाद भी दोपहर के खाने की ना टेंशन नहीं रहेगी कि अभी खाना बनाना है तो ज़्यादा ज़रूरी यही काम था तो ये काम मेरा हो गया है। तो हाँ भाई, कल जैसे मैंने बोला था ना भाई वीडियो देख लेते हो, कमेंट कमेंट भी कर दिया <laughs> करो। तो आए भाई कल कमेंट आए हैं कहीं तो इसका मतलब ये है कि हमें बोलना पड़ेगा कि आप भाई जो भी वीडियो देखते हैं तो कमेंट ज़रूर कर दिया करो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो मतलब लिख दिया करो भैया हमें वीडियो अच्छी लगी, अगर वीडियो अच्छी नहीं लगी तो आप ये भी लिख सकते हो, ठीक है? तो पर कमेंट ज़रूर किया करो, है ना? और फिर हमें ये भी रहता है कि पता भी चलता है कि हमें हाँ कौन कौन देख रहा है। और अनवर भाई तो खैर हमें हर रोज़ देखते हैं, फुल सपोर्ट उनकी हमें मिल रही है, डेली उनके कमेंट भी आते हैं। तो thanks भाई अनवर भाई। और अब चलते हैं भाई, ये अब पकते रहेंगी, बनते रहेंगे। और बीच में भाई यहीं पे अभी मैं बाहर गई थी ना, डोर खोलने गई थी, तो ईशांत के पापा आज जल्दी आ गए थे ईशांत से पहले। वैसे ईशांत पहले आता है, लेकिन आज ईशांत के पापा आ गए थे और आते ही बोल रहे हैं कि भूख लग रही है, जल्दी से खाना दे दो। तो भाई खाना बन गया था और कंघी बल्कि मैं जो बाल बूल मैंने कंघी करने हैं बाद में करूंगी, पहले इनको खाना दे देते हैं और मैं भी पहले खाना ही खा लूंगी क्योंकि थोड़े से बाल भी मतलब पानी में से निकल जाएगा, थोड़े सूख जाएंगे तभी कंघी करूंगी। गिल्ले बालों में मैं कंघी नहीं करती, आप सभी को पता होगा। तो थोड़ा सा इनको सुखा के तब कंघी करूंगी। तो तब तक खाना खा लेते हैं पहले। तो सबसे पहले पता ही है आप सभी को कि सबसे पहले किसकी प्लेट लगती है, <laughs> सबसे पहले ईशांत की प्लेट लगती है, है ना? तो ये ईशांत के लिए तो और दही, तो आजकल भाई दही भी मतलब अच्छी लगने लग गई है थोड़ी। पीछे सर्दी जब हुई ना तब हमने दही बिल्कुल ही बंद कर दी थी और अब दो तीन दिन से।
मतलब दही हमारी शुरू हो चुकी है, दही ही लस्सी अब तो मतलब डेली के डेली बनेगी और इस तरह से। और ये अब मास्टर जी की थाली, तो मास्टर जी इधर बाहर ही बैठे हैं, तो विंडो में से ही ये खिड़की है इधर, तो खिड़की में से हम ये प्लेट बाहर भेज देते हैं। <laughs> तो अब लेके चलते हैं अपनी प्लेट। तो इसमें ना कटोरी में मैंने नमक मिर्च देखा था और फिर मैंने ये मतलब इसमें चावल बचे हुए थे ना, तो अपनी ही प्लेट में मैंने ये डाल लिए थे। तो भाई सबसे पहले जिस जिसने दोपहर का खाना नहीं खाया तो आ जाइए, आप सभी के लिए भी खाना तैयार है, जो हमारी यूट्यूब फैमिली है और जो न्यू है भाई उनके लिए भी। तो मैं भी भाई बाहर ही आके धूप में बैठ के, इस टाइम धूप काफ़ी अच्छी थी, तो सुबह तो खैर कभी आई कभी गई, तो अब धूप अच्छी थी तो मेरे बाल थोड़े बहुत सूख चुके थे। तो अब मैं खाना खा लिया, तो खाना खा के अब यहीं बैठ के ही कंघी कर लूँगी। तो बालों की भी भाई अब केयर करेंगे थोड़ी बहुत। थोड़े से हम मेरे बाल जो है ख़राब हो चुके हैं, वही है ना सर्दी की वजह से थोड़ा सा एक तो केयर नहीं हो पाई, तो अब अलग से हेयर फॉल और हेयर ग्रोथ की वीडियो सोच रही हूँ मैं बनाने की। तो देखते हैं थोड़ा सा और मौसम सही हो जाए, क्योंकि ना कईयों के कमेंट भी आते हैं कि हमें अपने बालों के बारे में बताओ कि आप बालों में क्या लगाते हो, कैसे अपने बालों की देखभाल करते हो, केयर करते हो। तो भाई मैं सोच रही हूँ कि अलग से अब वीडियो स्पेशली बालों की बनाऊंगी और फिर आप सभी को कुछ जो जानकारी मुझे है तो आप सभी को भी दूंगी। तो शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए मैं छत पे आई थी और छत पे ना इधर रुस्तम और सुल्तान भी थे भाई, तो उन्हीं को देख रही थी मैं। और।